मध्य प्रदीश में विधान सभध चुनाव खुलिकार, होंग्रेस और बीचेपी की ओर सी लगातार सूची चारी की जा रही है। दोनों ही पार्टियों की ओर सी एक के बाद एक लगातार कई सारी दावे भी किये जा रही है। इस बीच भारतिय जन्ता पार्टी को बड़ा जटका लगता दिख रहा है। दरसल भारतिय जन्ता पार्टी के पुर्वा मंत्री को होट अटेक आया है। जिसके कारण उन्हें ततकाल नीजी एस्पिताल में भरती करा गया। बता दें कि भारती जंता पार्टी से उन्हें उमीद थी कि पार्टी टिकट जरूर देगी लेकिन एन वक्त पर मिला ही नहीं इसके 24 घंटे के अंदर ही उन्हें दिल का दोरा पड़ गया जिसके बाद से ही वो नीजी अस्पताल में फिलाल भरती है दरसल खबर है कि मध्य प्रदीश में पूर्वमंत्री उमा शंकर गुपता का दक्षिड पश्चिम बिधान सबा सीट से पहले चिकट खटा और 48 घंटे बादी उन्हें दिल का दोरा पड़ गया मध्य प्रदीश में भारती जंता पाटी संगठन से लिकर सरकार तक कत्दावर निताओं में गिने जाने वाले उमा शंकर गुपता अपना टिकट कटने से बेहद नारास थे इसको लेकर उनके समर्थकों ने भारती जंता पाटी के मुख्याले में दक्षिड पश्चिम सीट से भगवान दास सबनानी को देकट दिये जाने का विरोध भी किया था गुपता भी इलाज के लिए भोपाल के एक नीजी अस्पताल में भरती है और उनकी हालत फिलाल खत्रे से बाहर बताई जा रही है बता दी कि उमाश शंकर गुपता दक्षिड पश्चिम विधान सबास सीट से टिकट की दावेदारी कर रहे थी इसके पहले इस सीट से वे विधायक भी बने और भारती जंता पाटी की सरकार में मंत्री भी रह चुके है ऐसे में बीजेपी की पाँचवी सूची में उनकी जगा भगवान दास सबनानी को दक्षिड पश्चिम से उम्मिदवार बना दिया गया खबर मिली कि 24 घंटे पहले उमाय शंकर गुपता का टिकट कड़ा और 24 घंटे बादी उन्हें अस्पताल में भरती करना पड़ा इसे लेकर जब उमाय शंकर गुपता के समर्थकों को इसकी खबर पता लगी तो टिकट बदले जाने की डिमांड के साथ भारती जुनता पार्टी के मुख्याले पर प्रदोशन किया हला कि पार्टी ने अभी तक इस पर कोई एक्शन नहीं लिया और ना ही कोई इस पर खबर सामने आई लिया जा देखना होगा कि क्या आगे पार्टी इस पर कोई बिचार करती है या फिर नहीं हलाके भारती जुनता पार्टी के स्थानी जुलाध्यक्ष ने गटना को बताते वे कहा कि वे भंडारे और देवी आरती में शामिल होने उमाशंकर गुपता गए थी। वहीं अचानक उनके सीने में तीज दर्द उठा। उन्होंने बताया कि अस्पिताल ले चलो नहीं ठीक लग रहा है फिलाल तो जिलाध्यक्ष समेट जो तमाम निता वहाँ पहुंचे थे उन सब ने उन्हें लेकर श्री अस्पिताल में भरती कराया। जांश्वरबाती जांच में ही डॉक्टरों ने बताया कि ब्लॉकेज है। अब उन्हें स्टंड डाले जा रही है। क्या इ करी दिता है।